अब्सक्तर अब्सक्तर बारे कि बारे में उसने कभी सोचा ऐसा ही होसला दिखाया है भारत की पहली द्रिष्टी हिन IAS अधिकारी प्रांजल पाटिल ने देश की पहली द्रिष्टी बादित महिला IAS बनने वाली महराश्ट्र की प्रांजल पाटिल चर्चा में है 28 साल की प्रांजल का जनम महाराश्टर के उल्लास नगर में हुआ वो मात्र 6 साल की थी जब खेल खेल में उनकी आँख में पैंसल लग गई यहादसा इतना गंभीर था कि कुछ दिन बाद ही उनकी दोनों आखों की रोश्णी चली गई अचानक अंधेरे में चली की दुनिया से जूजना प्रांजल के लिए सबसे बड़ी चुनोती थी प्रांजल के माता पिता ने कभी भी उनकी नेत्र हिंता को उनकी शिक्षा के बीच आड़े नहीं आने दिया उन्होंने मुंबई के दादर में स्थित नेत्रहीनों के स्कूल में प्राँजल का दाखिला कराया प्राँजल ने दसवी और बारवी की परिक्षा भी बहुत अच्छे अंकों से उतियन की और बारवी में चांदीवाई कॉलेज में कला संकाय में प्रथम स्थान प्राप्त किया प्रांजल ने एक साक्षातकार में बताया था कि मैं हर रोज उल्लास नगर से सीएस्टी जाया करती थी सभी लोग मेरी मदद करते थे कभी सड़क पार करने में, कभी ट्रेन में चड़ने में बाकी कुछ लोग कहते थे कि मुझे उल्लास नगर के ही किसी कॉलेज में पढ़ना चाहिए पर मैं उनको सिर्फ इतना कहती थी कि मुझे इसी कॉलेज में पढ़ना है और मुझे हर रोज आने जाने में कोई परेशानी नहीं है हाला कि ये कहना है प्रांजल पाटिल का कि शुरुवाती दोर में UPSC के बारे में जब वो सोच रही थी तो किसी को कुछ बताया नहीं करती थी कि लोग क्या सोचेंगे, हसेंगे उन पर कि भला IES की परिक्षा में एक द्रिष्टी हीन लड़की कैसे उसमें सफलता पा सकती है उसके लिए तो जीवन यापन करना ही मुश्किल है या कोई छोटी मोटी नौकरी ही मिल जाए यही बहुत बड़ी बात है इसलिए वो किसी को बताया नहीं करती थी और गुप चुप तरीके से उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी किसी कोचिंग का सहारा नहीं लिया और जो भी उपलब्द संसादन थे उसी में उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी 2016 में प्रांजल ने संग लोग सेवा आयो की परिक्षा में 773 वी रैंक हासिल की तब उन्हें बहरती रेलवे खाता सेवा में नोकरी का प्रस्ताव मिला लेकिन द्रिष्टी हींता के कारण उन्हें नोकरी नहीं दी गई वो बहुत नेराज थी लेकिन उन्होंने हार मानने की जगे दोबारा प्रयास करने की ठानी अगले साल वो 124 वी रैंक लेकर आई और उनकी सफलता ने सभी पूर्वा ग्रहों को जवाब दे दिया केरल कैडर की प्रांजल पाटल ने सोंवार को तिरुवनंद पूरम में उपजिला अधिकारी का पदभार संभाला वो एक ऐसी विवस्ता बनाना चाहती हैं जिसमें हर किसी को बिना बेहदभाव के अफसर मिले प्रांजल पाटल ने एक वाक्य में अपने संघर्ष और सफलता की कहानी बता दी जब वो बोली कि मैंने कभी हार नहीं मानी अपनी सफलता का श्रेव वो अपने मा पिता को देती हैं जो उन्हें हमेशा प्रेरित करते रहे और इस तरह से वो फोलादी विचारों फोलादी इरादों की मिसाल बन गई ऐसे लोगों के लिए जो मुश्किलों को देखकर बहुत जल्द निराश हो जाते हैं या हिम्मत छोड़ देते हैं हम सलाम करते हैं परांजल पार्टिल के बुलंद इरादों और होंसलों की आज वो सब के लिए एक बहतेरीन मिसाल बन गई है जम्मू से दीपक बंधारी के साथ राहू सिंग यूफो यू के लिए